Hello everyone, welcome back to my YouTube channel the Ayurveda. Next के लिए जो पिटिशन फाइल की गई थी ना सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी 19 फरवरी को यानी कि 19 फरवरी को जो है उसकी लिसनिंग थी, फर्स्ट हियरिंग थी। बट वहाँ पे क्या हुआ कि जब केस फाइल की गई थी और 19 फरवरी को लिसनिंग थी, तो वहाँ पे केस को प्रोसीड ही नहीं किया गया। क्या हुआ था मैं बताऊं आपको। सबसे पहले तो केस नंबर बता दूं आपको कि केस नंबर जो था हमारा वो था 65 53 2024, ये हमारा केस था, डायरी नंबर था, ठीक है। आप चाहें तो जो है इंडियन जुडिशल के वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं इसको। और जब केस की हेयरिंग थी 19 फरवरी को, उस समय केस ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया उस समय कि केस को ना तो रिजेक्ट किया उसने, ठीक है, और ना ही उसने हेयरिंग की, यानी कि उसको जो है पेंडिंग में डाल दिया है केस को। किस कारण से पेंडिंग में डाला है हमारे नेक्स्ट एग्जाम के केस को? पेंडिंग में इस कारण से डाला है कि सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है, जो कि लीगल भी है, कि सबसे पहले आप जो है इस केस को अपने हाई कोर्ट में या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फाइल कीजिए, ठीक है। उसके बाद वहां से अगर आपको न्याय नहीं मिलता है तब आप सुप्रीम कोर्ट में आइए, ठीक है। तो ना तो सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को रिजेक्ट किया है, ना ही जो है प्रोसीड किया है, इसने पेंडिंग में डाला है, रिजेक्ट नहीं हुआ है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि अगर हमें हाई कोर्ट से न्याय नहीं मिलता है देन हम सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा, अब सबसे पहले होगा कि हम हाई कोर्ट में जो है जाके पिटिशन फाइल करेंगे। पिटिशन फाइल करने में कम से कम 2 से 3 दिन का समय तो लग जाएगा, ठीक। फिर से वो सारी प्रोसेस करनी पड़ेगी। उसके बाद जो है हमें इमरजेंसी हेयरिंग की एक डेट मिलेगी, उस डेट पे जो है वहाँ पे हेयरिंग होगी। और हेयरिंग जो है ना, चूंकि ये एडमिशन का मामला है, चूंकि ये नेक्स्ट एग्जाम का मामला है, जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं उनके लिए ये केस फाइल की जा रही है, तो हमेशा जो है कोर्ट के थ्रू जो भी न्याय आता है, जो भी डिसीजन आता है ना, वो स्टूडेंट के फेवर में ही आता है। तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। केस एक बार बस फाइल हो जाए, उसके बाद जो है जो नेक्स्ट के हेयरिंग का जो रिजल्ट आएगा ना, वो स्टूडेंट के फेवर में ही आएगा, ठीक है। तो जब केस फाइल हो जाता है तो फिर मैं आपको अपडेट दूंगा कि नेक्स्ट में क्या चल रहा है, सारी चीज़ें बताऊंगा आपको। तो आप इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली सारी अपडेट आपके पास पहुंच सके।